हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है my KC point में। फ्रेंड्स, आज हम लोग देखेंगे lucent gk History का Practice Set नंबर 38 और जिसमें जितने भी प्रश्न लिए गए हैं सभी प्रश्न यूरोपियों के आगमन से रिलेटेड प्रश्न हैं। पहला प्रश्न है, वर्ष चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में वास्को डी गामा भारत में कहाँ उतरा था? तो वास्को डी गामा भारत में उतरा था। फ्रेंड्स, इससे रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट बन सकते हैं उन सभी फैक्ट से संबंधित भी इसमें प्रश्न दे दिया गया है ताकि आने वाले एग्जाम्स में एक भी प्रश्न न छूटे। 17 मई चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में वास्को डी गामा ने भारत के पश्चिमी तट पर स्थित कालीकट बंदरगाह पहुंचा था। भारत एवं यूरोप के बीच नए समुद्री मार्ग की खोज की थी और इस यात्रा में वास्को डी गामा को भारतीय व्यापारी अब्दुल मजीद ने सहयोग किया था। नेक्स्ट प्रश्न है कि वास्को डी गामा कहाँ का रहने वाला था? तो वास्को डी गामा पुर्तगाल का रहने वाला था। नेक्स्ट प्रश्न है, पुर्तगाली ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब हुई थी? तो पुर्तगाली ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में हुई थी। इसकी स्थापना कब हुई थी? तो चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में हुई थी। नेक्स्ट प्रश्न है, British East, British East India company की स्थापना कब हुई थी? तो इसकी स्थापना सोलह सौ ईस्वी में हुई थी। इसकी स्थापना कब हुई थी? तो सोलह सौ ईस्वी में हुई थी। फ्रेंड्स, इससे रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट बन रहे हैं उन सभी फैक्ट से रिलेटेड भी इसमें प्रश्न दिया गया है। तो इसमें बात किया गया है पुर्तगाली ईस्ट इंडिया कंपनी। तो पुर्तगाली ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना चौदह सौ अंठानवे में तो हुई थी, लेकिन उसका मुख्यालय गोवा में था। इसी तरह से ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की बात की गई जिसकी स्थापना सोलह सौ ईस्वी में की गई है। इसकी जो मुख्यालय था वह था कलकत्ता में। नेक्स्ट प्रश्न है, वह पुर्तगाली कौन था जिसने गोवा पर अधिकार किया था? तो अल्फांसो डी अल अल्बुकर्क ने ही पुर्त एक ऐसा पुर्तगाली था जिसने गोवा पर अधिकार किया था। नेक्स्ट प्रश्न है, भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी का पहला गवर्नर जनरल कौन था? तो वारेन हेस्टिंग्स ही भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी का पहला गवर्नर जनरल बना था। नेक्स्ट प्रश्न है, किस यूरोपीय ने भारत में सबसे पहले अपना व्यापार फैलाया और प्रभावित किया? पुर्तगाली ने ही, पुर्तगाली ने ही भारत में अपना व्यापार फैलाया था। नेक्स्ट प्रश्न है, वह अंग्रेज कौन था जिसने सम्राट जहांगीर के दरबार में आकर भेंट किया था? तो sir Thomas Roe, sir Thomas Roe ने ही दरबार में आकर भेंट किया था। किसके दरबार में आया था? तो जहांगीर के दरबार में आया था। नेक्स्ट प्रश्न है, गोवा, दमन और दीव का उपनिवेशीकरण मूलतः किया गया था पुर्तगालियों के द्वारा उपनिवेशीकरण किया गया था। नेक्स्ट प्रश्न, अल्बुकर्क ने गोवा को 1510 ईस्वी में किससे छीना था? तो बीजापुर के सुल्तान से, बीजापुर के सुल्तान से छीना था। नेक्स्ट प्रश्न, भारत एक समुद्री मार्ग की खोज की गई थी। भारत तक, भारत तक समुद्री मार्ग की खोज किनके द्वारा की गई थी? तो पुर्तगालियों के द्वारा की गई थी। नेक्स्ट प्रश्न है, ब्रिटिशों ने अर्थात अंग्रेजों ने भारत के सूरत में अपनी पहली फैक्ट्री स्थापित करने की अनुमति किससे प्राप्त की थी? तो जहांगीर से प्राप्त की थी। नेक्स्ट प्रश्न है, भारत के समुद्री मार्ग की खोज किसने की? तो वास्को डी गामा ने ही भारत के समुद्री मार्ग की खोज की थी। नेक्स्ट प्रश्न है, तृतीय कर्नाटक युद्ध अर्थात एंग्लो फ्रेंच संघर्ष की समाप्ति किस संधि से हुई थी? तो पेरिस की संधि हुआ था, तब जाकर यह युद्ध खत्म हुआ। नेक्स्ट प्रश्न है, पुर्तगाली व्यापारिक कंपनी के भारत आगमन का सर्वप्रमुख उद्देश्य क्या था? तो काली मिर्च एवं अन्य मसालों के व्यापार पर एकाधिकार प्राप्त करना था। नेक्स्ट प्रश्न है, जब 17 मई चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में वास्को डी गामा कालीकट में उतरा तो किसने उसका स्वागत किया? तो कालीकट के राजा जमोरिन ने, कालीकट के राजा जमोरिन ने ही उसका स्वागत किया था। नेक्स्ट प्रश्न है, पुर्तगालियों ने भारत में सर्वप्रथम कहाँ फैक्ट्री स्थापित किया? तो कालीकट में स्थापित किया था। नेक्स्ट प्रश्न है, ईस्ट इंडिया कंपनी के नेतृत्व में रॉबर्ट का उत्तराधिकारी कौन था? तो हेस्टिंग्स इसका उत्तराधिकारी था। नेक्स्ट प्रश्न है, किस, किस पुर्तगाली गवर्नर ने नीले पानी की पानी की नीति अपनाई थी? तो फ्रांसिस्को डी अल्मीडा ने ही नीले पानी की नीति को अपनाई थी। नेक्स्ट प्रश्न है, किसे भारत में पुर्तगाली साम्राज्य का वास्तविक संस्थापक कहा जाता है? तो अल्फांसो डी अल्बुकर्क को कहा जाता है। फ्रेंड्स, इससे रिलेटेड यदि आप थ्योरी पढ़ना चाहते हैं तो lucent book से थ्योरी पढ़ सकते हैं। lucent book में जाना है, हिस्ट्री को निकालना है और उसमें आधुनिक भारत में सेक्शन में जाएंगे और तब जाकर उसमें है भारत में यूरोपीय व्यापारिक कंपनियों का आगमन, उस चैप्टर को पढ़ेंगे और इस Practice Set को प्रैक्टिस करेंगे तो थ्योरी पढ़ते ही और क्वेश्चंस प्रैक्टिस करते ही आपको सारे क्वेश्चंस सीक्वेंस में याद हो जाएंगे। जितने एग्जाम्स में प्रश्न पूछे जाते हैं उन सभी प्रश्नों को इसमें दिया गया है।
आइए देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न को। अल्बुकर्क ने बीजापुर के किस सुल्तान से गोवा को छीना था? तो यूसुफ आदिल शाह, यूसुफ आदिल शाह से छीना था। नेक्स्ट प्रश्न है, पुर्तगाली उपनिवेश का प्रथम गवर्नर भारत में कौन हुआ? तो Francisco de Almeida, Francisco de Almeida हुआ था। नेक्स्ट प्रश्न है, किसे जहांगीर ने खान की उपाधि से सम्मानित किया? तो हॉकिंस, हॉकिंस ने ही, हॉकिंस ने ही खान की उपाधि से सम्मानित किया था जहांगीर ने। किसे जहांगीर ने खान की उपाधि से सम्मानित किया? तो जहांगीर ने हॉकिंस को खान की उपाधि से सम्मानित किया था। नेक्स्ट प्रश्न है, उस क्षेत्र का नाम बताएं जहां से यूरोप वासियों को सर्वोत्तम सोरा और अफीम प्राप्त होता था। तो बिहार ही ऐसा क्षेत्र था जहां से सर्वाधिक मात्रा में सोरा और अफीम प्राप्त होता था। नेक्स्ट प्रश्न है, भारत में 1612 ईस्वी में अंग्रेजों ने अपनी पहली फैक्ट्री कहाँ स्थापित की थी? तो इसने सूरत में स्थापित की थी। नेक्स्ट प्रश्न है, एक द्वीप पर निर्मित भारत का बड़ा नगर है, वह कौन सा नगर है? तो मुंबई नगर स्थित है। नेक्स्ट प्रश्न है, भारत में तंबाकू के प्रचलन का श्रेय किसे है? तो पुर्तगालियों को है। नेक्स्ट प्रश्न है, भारत में पहली मुद्रण मशीन की स्थापना किसने की थी? तो पुर्तगालियों ने ही सर्वप्रथम मुद्रण मशीन अर्थात प्रिंटिंग प्रेस की स्थापना की थी। नेक्स्ट प्रश्न है, यूरोपीय व्यापारिक कंपनियों के कारखाने होते थे तो भंडार गृह एवं उत्पादन केंद्र दोनों तरह के कारखाने होते थे। नेक्स्ट प्रश्न है, पुर्तगाली उपनिवेशों गोवा, दमन और दीव को किस वर्ष जन आंदोलन के बल पर भारत सरकार ने भारतीय गणराज्य में विलय किया? तो 1961 में, 1961 में विलय किया था। नेक्स्ट प्रश्न है, पुर्तगालियों की पहली फैक्ट्री कालीकट में 1500 ईस्वी में किसने स्थापित किया? तो पेड्रो अल्वारेज कैब्रल के द्वारा सर्वप्रथम कालीकट में 1500 ईस्वी में स्थापित किया गया था। नेक्स्ट प्रश्न है, भारत से भारतीय वस्त्रों को प्रमुख निर्यात की वस्तु बनाने का श्रेय किसे है? तो यह फ्रांसीसियों का ही श्रेय है कि भारत से भारतीय वस्त्रों को प्रमुख निर्यात वस्तु बनाने का श्रेय दिया जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है, डचों को भारतीय व्यापार से अलग करने में कौन सफल रहे? तो अंग्रेजों ने ही डचों को भारतीय व्यापार से अलग करने में सफल रहा था। नेक्स्ट प्रश्न है, वह कौन सा निर्णायक युद्ध था जिसमें अंग्रेजों ने डचों को हरा दिया, जिस कारण डचों की भारत में चुनौती खत्म हो गई? तो बेदरा का युद्ध, बेदरा का युद्ध जो सत्रह सौ उनसठ ईस्वी में हुआ था, इसी युद्ध से ही डचों की भारत में चुनौती खत्म हो गई थी। फ्रेंड्स, आप देख रहे होंगे कि जो भी फैक्ट आ रहा है उन फैक्ट से संबंधित भी इसमें प्रश्न दे दिया जा रहा है। डच जैसे बात किया गया है डचों की, तो डच से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट प्रश्न बनेंगे सभी प्रश्नों को इसमें दिया गया है। नेक्स्ट प्रश्न है, डचों ने अपनी पहली फैक्ट्री 1605 ईस्वी में कहाँ स्थापित की? तो मसूलीपट्टनम में की थी, मसूलीपट्टनम में की थी। नेक्स्ट प्रश्न है, सिकरी और आगरा पहुंचने वाला पहला अंग्रेज व्यापारी कौन था? तो राल्फ फिच। ये कौन था? तो राल्फ फिच था। नेक्स्ट प्रश्न है, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का प्रथम गवर्नर कौन था? तो टॉमस स्लाइथ, टॉमस स्लाइथ था। नेक्स्ट प्रश्न है, कैप्टन विलियम हॉकिंस किस जहाज से भारत पहुंचा? तो हेक्टर, हेक्टर एक जहाज था जिस जहाज से कैप्टन विलियम्स हॉकिंग ने भारत पहुंचा था। नेक्स्ट प्रश्न है, किस मुगल बादशाह ने 6 फरवरी 1613 ईस्वी को एक फरमान जारी कर अंग्रेजों को सूरत में एक अस्थायी कोठी खोलने की अनुमति दी? तो जहांगीर ने अनुमति दी थी। नेक्स्ट प्रश्न है, कौन इंग्लैंड के सम्राट जेम्स प्रथम का राजदूत बनकर 1615 ईस्वी में मुगल बादशाह जहांगीर के दरबार में अजमेर पहुंचा? तो sir Thomas Roe, sir Thomas Roe ने पहुंचा था। नेक्स्ट प्रश्न है, और फ्रेंड्स इससे रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट बन रहे हैं उन सभी फैक्ट से रिलेटेड तो इसमें प्रश्न दिया ही जा रहा है। और इस सेट को प्रैक्टिस करने के साथ साथ आप lucent book से थ्योरी को अवश्य पढ़ें और इसके नेक्स्ट प्रश्न को हम इसके अगले सेट में देखेंगे। तो यदि वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को अधिक से अधिक अवश्य शेयर करें। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।